Hi, this is Zareen Khan. Keep watching India Fire News.
Mumbai की माया नगरी आखिर कौन नहीं जाना चाहता। मुंबई की चकाचौंध ही कुछ ऐसी है कि जैसे ही सोलह या सत्रह साल जवानी की तरफ शुरुआत करी जाती है तो मुंबई की चकाचौंध हमारी नज़रों के सामने आने लगती है और हम भी ये समझते हैं कि एक या दो साल मेहनत करने के बाद हम किसी बड़े पर्दे पर नज़र आने लगेंगे। आज की युवा पीढ़ी की ख्वाहिश ग्लैमर की दुनिया में जाने की सबसे पहली मानी जाती है। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो मंडी हाउस से उसकी शुरुआत बहुत जल्द शुरू हो जाती है, या यूँ कहें कि जो भी अपने मन में मुंबई जाने का सपना संजोए रहता है उसकी शुरुआत मंडी आना, मंडी हाउस आना शुरू हो जाती है। वहीं आज हमारे साथ में आदिल साहब हैं, जिन्होंने कई बड़ी बड़ी फिल्मों में काम किया है और बहुत ही जल्दी उनकी फिल्म आने वाली है Halka. इनकी भी शुरुआत मंडी हाउस से हुई थी और देश के अंदर हमारे बड़ी फिल्मों में काम करने वाले जाने माने दिग्गज कई कलाकारों की शुरुआत इसी मंडी हाउस से हुई है, जो इस वक्त आप हमारे पीछे देख रहे हैं। आज इस मंडी हाउस के अंदर हम मौजूद हैं और हमारे साथ में आदिल साहब, बहुत बहुत स्वागत है INDIA FIRE NEWS के अंदर आदिल साहब आपका, और आपको हम शुभकामनाएं दे रहे हैं आपकी आने वाली फिल्म के लिए, Halka के लिए।
शुक्रिया शुक्रिया।
क्या फिल्म का प्लॉट है, लोगों को मुख्तसर सा, हम जानते हैं कि आप पूरी फिल्म नहीं बताएंगे, पूरी फिल्म तो दर्शकों को देखनी पड़ेगी, लेकिन क्या किस आ, प्लॉट के ऊपर आधारित ये फिल्म है?
देखिए, हमारी फिल्म का नाम है Halka और सात सितंबर को रिलीज़ हो रही है। इसके डायरेक्टर हैं नीला माधव पांडे, जिन्होंने इससे पहले I am कलाम बनाई थी और उनके साथ ये मेरी दूसरी फिल्म है।
हम्म
इससे पहले मैंने उनके साथ की थी जलपरी। और ये फिल्म Halka टोटल दिल्ली में शूट हुई है और इसमें जो मेरा किरदार है, एक बस्ती है और बस्ती में कुछ लोग रहते हैं, उनमें से एक मैं हूँ।
हम्म
गवर्नमेंट की कुछ योजना आती है उस बस्ती में और उस योजना के तहत गवर्नमेंट की तरफ से जो राशि होती है, जो हम लोगों को मिलती है, उसमें हमें कटने के बाद यानी रिश्वत घूस देने के बाद आधी राशि मिलती है।
हम्म हम्म
जब हम ये सोचते हैं कि हमने आधी राशि रिश्वत में दे दी, जो जो मिल रही है
हम्म हम्म
इसको क्यों ना खर्च कर दी जाए, तो मोस्टली सभी लोग उस राशि को खर्च कर देते हैं।
मतलब जिस काम के लिए मिली थी उस पर खर्च करनी चाहिए, वैसे अपने खर्चों पे।
उस काम पे खर्च नहीं करते, अपने ऊपर खर्च कर देते हैं और जिसकी तहकीकात होती है और इसी पे पूरी कहानी हमारी आधारित है।
जी। तो जो तहकीकात में पकड़े जाते हैं वो लोग, ये मैं फिल्म के लास्ट का प्लॉट पूछ रहा हूँ, जो तहकीकात में पकड़े जाते हैं क्या उन्हें हमारी दिल्ली सरकार या दिल्ली पुलिस, क्योंकि दिल्ली बेस आधारित है, उन्हें हल्का करती है या नहीं करती है?
एक्चुअल में जब आप फिल्म देखेंगे
जी
तो फिल्म का जो क्लाइमैक्स है वो हमारे ये एक्चुअल में चिल्ड्रन बेस्ड फिल्म है। पूरी फिल्म बच्चों पर आधारित है और बच्चे ही इसके हीरो हैं। लास्ट में आपको पता लगेगा कि छोटे बच्चे जो काम कर सकते हैं, हम बड़े लोग क्यों नहीं कर सकते वो काम। तो उससे एक मैसेज जाता है कि जब बच्चे कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते।
नीयत साफ होनी चाहिए।
बस नीयत साफ होनी चाहिए।
नीयत की तरफ अब दूसरा सवाल हमारा आदिल साहब आपसे ये है, देश के अंदर बहुत सारे लोग जो कलाकार बनना चाहते हैं, फिल्मों में अपनी किस्मत को आजमाना चाहते हैं, वो मंडी हाउस पहुंचते हैं और मंडी हाउस पहुंचने से पहले वो कुछ ऐसी जगहों पे पहुंच जाते हैं जैसे अखबारों में इश्तहार होते हैं कि दो हज़ार रुपये दीजिए और आपको इस फिल्म में रोल मिलेगा। विश्वास की कमी होती है, क्या रोल मिल पाते हैं? आपने अपनी लाइफ का काफ़ी वक्त मंडी हाउस और महाराष्ट्र में मुंबई में गुजारा है, जहां आज आप बड़ी फिल्मों के अंदर काम भी कर रहे हैं। तो क्या ऐसे जो युवा पीढ़ी है वो ऐसे चालबाजों के अंदर ना फंसे या इस तरीके से चार सौ बीस या धोखाधड़ी का शिकार ना हो, क्या कहना चाहेंगे? क्या क्या परेशानियां आती हैं एक इस स्ट्रगल वाली लाइफ के अंदर और कहाँ कहाँ हम भटक जाते हैं, तो उन लोगों को मैसेज क्या देना चाहेंगे?
देखिए, जिस जगह आप खड़े हैं मंडी हाउस, यहाँ मोस्टली थिएटर होता है और नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा वो यहीं है और यहीं से मनोज वाजपेयी, आशुतोष राणा, राज बब्बर, नसीर साहब, बड़े बड़े एक्टर यहीं से गए हैं। तो उन लोगों ने भी यहाँ पे टाइम दिया, वक्त गुजारा, उसके बाद मुंबई नगरी पहुँचे। मैंने यहाँ पर इक्यानवे में पहला नाटक किया था और उसके बाद कंटिन्यू बारह साल थिएटर किया, लगभग पैंतालीस सीरियल किए, D D one, D D Kashi, D D Urdu और दूरदर्शन से अप्रूव्ड हुआ छियानवे में, ए I R से दो हज़ार आठ में अप्रूव्ड हुआ। तो ये सारी चीज़ें जो यहाँ कर सकते हैं हम, अगर कोई यू पी से है, लखनऊ से है, यू पी में किसी भी जगह से, अगर वहाँ कुछ थिएटर या कुछ स्ट्रीट प्लेस वगैरह की एक्टिविटी होती है तो उसको चाहिए कि वो वहाँ पे पहले उसमें प्रैक्टिस करे। एन एस डी वर्कशॉप होती है, वर्कशॉप में नए लोगों को भी लिया जाता है, टी आई की वर्कशॉप होती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। क्योंकि मैं मानता हूँ, मैं क्या बल्कि बग़ैर सीखे हुए कहते हैं ना कि काबिलियत काबिलियत बहुत ज़रूरी है।
हीरा तो मिल जाता है, उसको तराशने की ज़रूरत होती है।
एक संतरी बनने के लिए भी काबिलियत चाहिए होती है, तो एक्टर बनने के लिए भी काबिलियत चाहिए।
इसका कोई शॉर्टकट नहीं है।
इसका कोई शॉर्टकट नहीं है। अगर जो शॉर्टकट सोचकर बम्बई जाते हैं, यहाँ से कुछ करके नहीं गए अपने यहाँ से, और वहाँ जाने के बाद वो लोग शॉर्टकट अपनाते हैं, किसी को पचास हज़ार देते हैं, किसी को एक लाख देते हैं और सोचते हैं कि हमें रोल मिल जाएगा। होता क्या है कि वो पैसा देने के बाद उनको चक्कर लगवाते हैं, और चक्कर लगवाते हैं, फिर वो फंस जाते हैं पैसा देके, फिर वो एस एम एस करते हैं, पुलिस कंप्लेंट करते हैं।
तो आदिल, क्या कहना चाहेंगे जो आपको इस वक्त युवा देख रहे हैं कि किस तरीके से अगर आप इस फील्ड में जाने की शुरुआत कर रहे हैं तो उन्हें जो बेस होनी चाहिए, जो बेसिक होता है, वो क्या करना चाहिए?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है सेल्फ कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है और वो कॉन्फिडेंस आपको पैसा नहीं दे सकता, आपको कोई सिखा नहीं सकता। वो कॉन्फिडेंस आप जब प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि acting is the practice game, तो आप प्रैक्टिस करेंगे वो कॉन्फिडेंस आपके अंदर आएगा। आप सोचें कि जी हम जाते ही कैमरे के सामने बोलने लगेंगे, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि आपने देखा होगा कि किसी हीरो की पहली फिल्म आई और पहली फिल्म आने के बाद अब उसको किसी ने प्रोड्यूस किया, उसके फादर ने किया, उसके रिश्तेदार ने किया और उसके बाद वो लापता हो गया।
हम्म हम्म
तो कैमरे के सामने मैं ये कहना चाहूँगा कि सिर्फ टैलेंट चलता है, टैलेंट चलता है, एक्टर चलता है, किसी की सिफारिश नहीं चलती, कोई भाई भतीजावाद नहीं चलता।
पैसा नहीं चाहिए जी।
एक फिल्म मिल जाएगी उसको रिलेशन पे, दो मिल जाएंगी, उसके बाद तो टैलेंट ही। और इसका जीता जागता सबूत है Nawazuddin Siddiqui. India fire news के सभी श्रोताओं से मैं अनुरोध करूंगा कि हमारी आने वाली फिल्म Halka सेवन सितंबर को रिलीज़ हो रही है और ये टोटली फैमिली फिल्म है, इंटरटेनमेंट से भरपूर फिल्म है। तो आप लोग आप लोग इस फिल्म को देखने ज़रूर जाएं, आपको फुल एंजॉय मिलेगा।
तो मुंबई की चकाचौंध में अगर आप जाना चाहते हैं तो ज़रूर जाएं, लेकिन कुछ तैयारी करनी उसके लिए बेहद ज़रूरी है। जैसे कि आदिल साहब ने बताया कि आप स्ट्रीट प्ले ज़रूर करिए, थिएटर करिए, नुक्कड़ नाटक करिए, जिससे कि आपकी ज़मीन, पैरों के नीचे की ज़मीन मजबूत हो सके, क्योंकि कैमरे के सामने नोट नहीं चलता, चलता है तो आपके अंदर कला, जो आपके अंदर आर्टिस्ट है, सिर्फ वही। और अगर आप शॉर्टकट लेना चाहते हैं तो आपकी जेब में बहुत ज़्यादा नोट होने चाहिए जो कैमरे के सामने नहीं चलते। Camera person T A Chaudhary के साथ में आसिफ खान, मंडी हाउस, नई दिल्ली से INDIA FIRE NEWS के लिए।